नमस्कार, गुड इवनिंग, मैं रोहित गुप्ता एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel railway पाठशाला को। भाई सब लोग थंबनेल को देखकर परेशान मत हो जाइएगा, ये मत सोचिएगा कि थंबनेल में आज न्यूमेरिकल है, वो धोखे से ऐसा थंबनेल लग गया है। आज भी ध्यान रखिएगा, आज भी मेरे पास 45 क्वेश्चन का ही सेट है, 45 क्वेश्चन का सेट है, जिसमें आपका जनरल साइंस के भी क्वेश्चन रहेंगे, जनरल अवेयरनेस के भी रहेंगे। इसमें मैं आज थोड़े बढ़िया क्वेश्चन लेके आया हूं, ठीक है। तो भाई जल्दी से फटाफट आ जाइए, आज का सेशन बहुत ज्यादा मजेदार होने वाला है। तो जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया, पहले जल्दी से सब लोग शेयर कर दो फटाफट से, ठीक है। तो आज मैं फिर से बता दूं, मैं 45 क्वेश्चन का सेट लाया हूं, बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है। टाइमिंग भाई सब लोग नोट करके रखा करो, रात के 8 बजे अपनी टाइमिंग रहेगी, ठीक ठीक है। चलिए फिर आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कहता है, ये लीजिए आज का पहला क्वेश्चन, पढ़िए जल्दी से और बताइए आज के पहले क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा। मैं आपको पहले बता दूं, जितने भी बच्चे नए हैं वो मैं टाइमिंग बता दूं, रोज रात 8 बजे होता है। और आप लोग कमेंट जरूर किया करिए। आप बच्चे, कोई भी बच्चा हो, कमेंट करने से मत चूका कीजिए, क्योंकि कमेंट जब आप करोगे तभी आप चीजें सीख पाते हो, ठीक है ना। बिल्कुल बिल्कुल, जल्दी जल्दी भाई सब लोग एक बार फटाफट से शेयर कर दो जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया। भारत का प्रथम उपग्रह आर्यभट्ट कब छोड़ा गया? पहला क्वेश्चन तो आपको ये याद रखना है कि भारत का जो पहला सैटेलाइट छोड़ा गया था सर, उसका नाम था आर्यभट्ट। कई बार क्वेश्चन में नाम पूछ लेता है। आर्यभट्ट भारत का सबसे पहला सैटेलाइट है और पूछा जाए कब छोड़ा गया था, तो छोड़ा गया था ध्यान रखना 19 अप्रैल 1975। 19 अप्रैल 1975 को यह पहला सैटेलाइट छोड़ा गया था, इस बात को ध्यान रखना। नाम क्या है? आर्यभट्ट। क्लियर है। कई बार क्वेश्चन आता है कि सर ये सैटेलाइट इसरो ने छोड़ा था, और अगर बात इसरो की करते हैं तो 1969 में इसकी स्थापना हुई थी। और सुनिए, 1975 में जब ये सैटेलाइट, पहला सैटेलाइट छोड़ा गया था ना, उस समय जो इसरो के अध्यक्ष थे, चेयरमैन थे, उनका नाम था AS Kiran Kumar. AS Kiran Kumar, ध्यान रखना, उस समय इसरो के चेयरमैन थे, उस समय इसरो के चेयरमैन थे, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो पहला सैटेलाइट, अच्छा ये जो सैटेलाइट है ना, ये रूस की मदद से छोड़ा गया था, ये भी ध्यान रखिएगा। बोलो भाई, बात सब लोग क्लियर है ना? तो 19 अप्रैल 1975 याद रखना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दूसरा, कुछ लोगों के लिए बहुत ज्यादा खुशी की बात होगी और कुछ लोगों के लिए बहुत ज्यादा दुख की बात होगी। जल्दी से पढ़िए और बताइए क्वेश्चन नंबर सेकंड का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। फटाफट जल्दी जल्दी पढ़िए। हाल ही में दिल्ली सरकार ने, ध्यान दीजिएगा, हाल ही में दिल्ली सरकार ने जो शराब की पीने की जो उम्र है वो 25 साल से घटाकर कितने साल कर दी गई है, ये बताइए जल्दी से, ठीक है। तो आप दिल्ली में जाइए तो आप अगर 12 साल के हैं, 15 साल के हैं तो आपको दारू नहीं मिलेगी।
तो वहां पर उम्र जो घटाकर 25 साल से, इस पर बहुत सारे वीडियो भी बने थे, आपने देखा भी होगा है कि कुछ लड़कियां जाती है, कहती है दारू दे दीजिए, नहीं मिलती, फिर वो मास्क लगा के जाती है, मतलब वेंटिलेटर में जाती है तब भी नहीं मिलती है। तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखना 25 साल को घटाकर 21 साल कर दिया गया है। तो अगर आप 21 साल के हो चुके हो तो आप दिल्ली में दारू पी सकते हो, ये बात सही है, ठीक है। चलिए अगले बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर दूसरा पढ़िए जल्दी से और बताइए क्वेश्चन नंबर थर्ड का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। नमस्कार नमस्कार भाई सबको नमस्कार। याद रखना 25 साल को घटाकर उतना ही साल कर दिया गया है, ठीक है, 21 साल। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़े। यदि किसी लेंस की क्षमता -2D है तो बताइए फोकस दूरी क्या होनी चाहिए। तो आपको पता है कि फोकस दूरी जो होती है वो क्षमता मतलब पावर की उल्टी होती है। तो पावर अगर 2 है तो 1/2 जिसका मतलब 0.5 आएगा। अब एक बात बताओ, अगर क्षमता माइनस में है तो पावर भी, फोकस दूरी भी तो माइनस में होगी, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और सुन लेना, जिस लेंस की फोकस दूरी माइनस में होती है हमेशा ध्यान रखना वो कॉन्केव लेंस होता है। कौन सा लेंस होता है? कॉन्केव लेंस होता है। इस बात को ध्यान रखिएगा। जिसकी फोकस दूरी माइनस में होती है सर वो कॉन्केव लेंस होता है, वो आप क्या कह सकते हो, बोलो क्लियर है? हाँ बिल्कुल, ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा, कॉन्केव लेंस। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर चौथा पढ़िए और फटाफट जल्दी से जवाब दीजिए। क्वेश्चन नंबर चौथे का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। इस बार मैं आप लोगों के कमेंट भी रीड करूंगा, देखूंगा कितने लोग इसका करेक्ट आंसर दे पाते। जलियांवाला बाग हत्याकांड के समय वायसराय बताइए कौन था। अच्छा वायसराय भी बताइए ना, और जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ कब यह भी मुझे बताइए ना। फटाफट जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए। राहुल गौर, सुई तैसी, बड़ा अजीब नाम है लेकिन अच्छा नाम है, मनाली गुप्ता, दिनेश सिंह, दीपू, फटाफट जल्दी से पढ़िए। तो जो जलियांवाला बाग हत्याकांड है, अगर मैं डेट की बात करता हूं तो ध्यान रखना 13 अप्रैल 1919, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट डेट है, 13 अप्रैल 1919 जलियांवाला बाग हत्याकांड अमृतसर। और उस समय अगर वायसराय की बात की जाती है तो ध्यान रखना उस समय वायसराय था लॉर्ड जेम्स फोर्ड। तो लॉर्ड जेम्स फोर्ड जो है वो उस समय वायसराय था। और सुन लीजिए, ये साइमन की बात जरूर कर लेंगे। अगर साइमन की बात की जाए तो साइमन कमीशन की नियुक्ति कई बार पूछी जाती है, 1927 में हुई थी। लेकिन अगर पूछा जाए साइमन कमीशन भारत कब आया था तो 1928 में आया था। नियुक्ति 27 और 28 में भारत आया था। लाला लाजपत राय का जो मृत्यु हुई थी, हत्या हुई थी, वो साइमन कमीशन का विरोध करते हुई थी, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर पांचवा पढ़िए जल्दी से और बताइए क्वेश्चन नंबर पांचवे का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। फटाफट जल्दी जल्दी पढ़िए।
अब देखिए रेलवे में अगर न्यूमेरिकल आएगा तो वाट वाला न्यूमेरिकल जरूर पूछा जाता है। वाट मतलब यूनिट वाला न्यूमेरिकल जरूर पूछा जाता है। कहा जा रहा है 100 वाट का एक बल्ब एक दिन में प्रतिदिन 5 घंटे जलाया जाता है, तो 30 दिनों में 50 पैसे प्रति यूनिट की दर से कितना खर्च होगा, कितना खर्च लगेगा, ये है क्वेश्चन। ठीक है, अब बहुत ध्यान से सुनना क्या है। पहले आपको बता दूं नंबर ऑफ यूनिट निकालने का फॉर्मूला क्या होता है। तो नंबर ऑफ यूनिट निकालना है तो मुझे हमेशा ध्यान रखना किलोवाट आवर निकालना होता है। किलोवाट आवर, तो वाट तो मुझे पता है 100 इंटू our कर दो, तो भैया एक घंटे में देखिए एक दिन में 5 घंटे, तो 30 दिनों में कितना हो जाएगा, तो 5 गुणे 30, लेकिन ये बनेगा हमारा वाट आवर। और किलोवाट आवर बनाने के लिए मुझे नीचे 1000 का डिवाइड और करना पड़ेगा। तो जल्दी से देखिए इसका कैंसिल कर दीजिए, तो ये आंसर आ जाएगा 15 यूनिट। तो यूनिट पूछी जाती है तो आप बताते हैं 15 यूनिट है, लेकिन देखिए खर्च किस हिसाब से हो रहा है, 50 पैसे प्रति यूनिट के हिसाब से, यानी एक यूनिट का 50 पैसा, तो 15 यूनिट का भाई 50 पैसा मतलब आधा, तो 15 यूनिट का हो जाएगा, 15 यूनिट का हो जाएगा आधा, जिसका मतलब 7.5 रुपए। बोलो भाई, तो 7.5 रुपए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बिल्कुल आप सब लोग निकाल चुके होंगे, बढ़िया क्वेश्चन था। चलिए क्वेश्चन नंबर छठवां पढ़िए जल्दी से और बताइए क्वेश्चन नंबर छठवें का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। फटाफट से जल्दी से पढ़िए, जल्दी जल्दी जवाब दीजिए। तो जितने भी बच्चे अभी तक नए जुड़े हुए हैं जल्दी से एक बार सेशन को शेयर भी कर दो, जल्दी जल्दी शेयर भी करते रहिए। और जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया फटाफट लाइक करते रहिए। देखने वालों की संख्या 100 है तो लाइक भी 100 होनी चाहिए, ठीक है। <laughs> भोला गौतम आ चुके हैं। मोसाद किस देश की गुप्तचर संस्था है? काफी ज्यादा फेमस है, आपने सुना भी होगा मोसाद के बारे में। दुनिया की नंबर 1, ध्यान दीजिएगा, दुनिया की नंबर 1 गुप्तचर एजेंसी है। और ये किस देश की अगर पूछा जाए गुप्तचर एजेंसी है तो ध्यान रखना ये इजराइल की है। इजराइल की गुप्तचर एजेंसी का नाम मोसाद है। Option number C the right answer, ठीक है। इसको जरूरत भी है एक्चुअली में, ये आसपास जो है बहुत सारे कह सकते हो कि मुस्लिम कंट्री से घिरा हुआ है जो इसके पूरी तरह से दुश्मन है, जिसकी वजह से मोसाद इसकी सबसे कह सकते हो सबसे ज्यादा दुनिया की पहले नंबर पे गुप्तचर एजेंसी है, ध्यान रखना इजराइल। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 7वां पढ़िए जल्दी से और बताइए सातवें का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। देखो भाई सातवें में दो तरह के क्वेश्चन आते हैं। कहा जाए कि स्वर्ण मंदिर का बताइए निर्माण किस सिख गुरु द्वारा किया गया है, निर्माण किसके द्वारा किया गया है, या फिर आधार बताइए, जो आधार होता है ना शुरुआत में, ये यूं कहिए कि स्वर्ण मंदिर का जो आधार है वो किसने रखा, और निर्माण किसने पूरा कराया, ये दो तरह के क्वेश्चन आते हैं। तो अगर आधार की बात करते कि बताइए आधार किसने रखा, तो गुरु रामदास। स्वर्ण मंदिर का जो आधार है वो रामदास ने रखा। लेकिन अगर पूछा जाए कि निर्माण किसने पूरा कराया, तो ध्यान रखना निर्माण पूरा कराया है गुरु अर्जुन देव ने, है ना। तो इन्होंने निर्माण की बात की है तो आंसर हो जाएगा गुरु अर्जुन देव। अर्जुन देव ने ध्यान रखना निर्माण पूरा कराया है। जबकि अगर पूछा जाए आधार किसने रखा है, तो ध्यान रखना आधार रखा है गुरु रामदास ने। क्लियर है ना? बिल्कुल। आप लोगों में बी और डी में कंफ्यूजन हो गई, मैंने देखा बहुत सारे बच्चे बी दे रहे हैं, कुछ डी भी दे रहे हैं। तो रामदास भी सही आंसर होता, अर्जुन देव भी सही आंसर है, लेकिन निर्माण पूछा जा रहा था इसलिए मेरा आंसर अर्जुन देव होगा, ये ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर 8वां पढ़िए भाई जल्दी से और बताइए क्वेश्चन नंबर 8वें का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, फटाफट जल्दी से पढ़िए। क्लियर है? चलिए जल्दी से अगला क्वेश्चन पढ़िए और बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। बिल्कुल थोड़ा भाई और दबा के शेयर भी करते रहिए, जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया, फटाफट जल्दी जल्दी। किस धर्म सुधारक की मृत्यु भारत के बाहर हुई थी? मैं कई बार आपको बता चुका हूं राजा राम मोहन राय के बारे में ढेर सारी बातें आपको पता चलनी चाहिए। जैसे राजा राम मोहन राय को कई बार क्वेश्चन आता है कि राजा की उपाधि किसने दी थी, तो ध्यान रखना इनको राजा की उपाधि दी थी अकबर द्वितीय ने। अकबर द्वितीय की सैलरी बढ़ाने के लिए ये ब्रिटेन गए हुए थे और वही ब्रिटेन में ही, यूके में ही इनकी मृत्यु हो जाती है। तो देश के बाहर मृत्यु होने वाले ये पहले धर्म सुधारक थे, इस बात को ध्यान रखना। राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि अकबर द्वितीय ने दी थी। ये इनकी मृत्यु यूके में होती है, ब्रिटेन में होती है। और दूसरी चीज सुनिए, इन्होंने ही 1928 में ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। ब्रह्म समाज की स्थापना भी राजा राम मोहन राय ने की थी। भारत में सती प्रथा का अंत करने के लिए राजा राम मोहन राय ही आगे बढ़कर आए थे। राजा राम मोहन राय के साथ अगर बात किया जाए कि किस अंग्रेज ने साथ दिया था इनका, तो लॉर्ड विलियम बेंटिन, सती प्रथा का अंत करने के लिए। ठीक है, ये दोनों बातें याद होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 9वां, जल्दी से देखिए, समझिए और बताइए 9वें का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए फटाफट। जिन्होंने भाई अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया, जल्दी जल्दी भाई सेशन को शेयर करते रहो। बहुत जबरदस्त भाई क्वेश्चन है ये वाला। और जितने बच्चे नए हैं टाइमिंग नोट करके रखिए, रात 8 बजे डेली में आपको 45 क्वेश्चन सॉल्व कराता हूं और 45 क्वेश्चन मिक्स क्वेश्चन होते हैं। जैसे पिछला वाला क्वेश्चन हिस्ट्री का था, तो ये देखिए साइंस का क्वेश्चन है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन के किस नाम से और जाना जाता है? बात क्लोरोफ्लोरोकार्बन की है, मैं आपको बता दूं शॉर्टकट में इसको सीएफसी कहते हैं।
सीएफसी का केमिकल फॉर्मूला एक नहीं होता, ढेरों होते हैं, इसलिए मुझे केमिकल फॉर्मूला नहीं बताना। इसको कई बार आपने देखा होगा R11, R12, R22 नाम से भी जाना जाता है। तो एक सीएफसी नहीं होता, ढेरों सीएफसी होते हैं, एक श्रृंखला होती है। और सीएफसी के नाम से इसे सीएफसी के अलावा फ्रीऑन के नाम से भी जाना जाता है। तो ध्यान रखना, फ्रीऑन के नाम से भी सीएफसी को जाना जाता है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। और सीएफसी ओजोन परत के क्षय के लिए रिस्पॉन्सिबल है, इस बात को ध्यान रखना। ओजोन परत के क्षय के लिए इसलिए रिस्पॉन्सिबल है क्योंकि सीएफसी में होता है क्लोरीन, और क्लोरीन गैस ही ओजोन परत का क्षय करती है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए, तो आपका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। सीएफसी का यूज फ्रिजों में होता है, एसी में होता है, ठंडक पैदा करने के लिए रेफ्रिजरेशन सिस्टम में होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 10वां पढ़ो भाई जल्दी से और बताइए। बात ओजोन परत की आई है, ध्यान रखना जो ओजोन गैस होती है वो सेकेंडरी पॉल्यूट कहलाती है, द्वितीयक प्रदूषक कहलाती है। ओजोन परत की मोटाई डॉब्सन में मापी जाती है और ओजोन परत समताप मंडल में पाई जाती है। एक एक पॉइंट भाई आप सबको पता होना चाहिए, ठीक है। बिल्कुल, नेफ्रॉन जो है वो किडनी की टाई, हाँ बिल्कुल बिल्कुल एकदम सही बता रहे हैं भाई। जल्दी जल्दी सब लोग सेशन को शेयर भी करते रहिए। देखने वालों की संख्या अगर 100 है तो लाइक भी 100 होनी चाहिए। फटाफट जल्दी जल्दी लाइक करते रहिए। भारतीय मसाला अनुसंधान संस्थान कहां स्थित है, जल्दी बताइए। अगर बात भारतीय मसाला अनुसंधान केंद्र की है तो भारत में सबसे पहले जो पुर्तगाली आया था ना, कहां आया था? कालीकट, वास्को डी गामा 1498। तो भाई वो यहां से केरल से मसाला ही लेके गया था। और ध्यान रखना भारतीय मसाला अनुसंधान केंद्र वो केरल में से मसाला लेकर पुर्तगाल में बड़ा अच्छा बिजनेस किया था। अच्छा कोई मुझे कमेंट करके बताओ, जो वास्को डी गामा आया था पुर्तगाल से आया था, वो कितनी बार भारत आया था? मुझे कमेंट करके बताइए, वास्को डी गामा भारत कितनी बार आया था, जल्दी बताइए ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 11वां फटाफट से जल्दी से पढ़िए और बताइए क्वेश्चन नंबर 11 का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। वास्को डी गामा भारत कितनी बार आया था? मैंने आपसे छोटा सा क्वेश्चन पूछा है, जल्दी से मुझे आंसर दीजिए। और किसके किसके शासनकाल में आया था? राजा जमोरिन, ये भी पता होना चाहिए, ठीक है। पढ़िए, अजमेर शहर की स्थापना बताइए किसने की थी? अजमेर शहर की स्थापना बताइए जल्दी से किसने की थी, फटाफट जल्दी से बताइए। अजय पाल, सुरेंद्र पाल, धर्मपाल, बिल्कुल एकदम सही बता रहे हैं, 3 बार, एकदम सही बता रहे हैं, बिल्कुल 2 बार नहीं आया था भैया, 3 बार आया था, 3 बार, ठीक है। तो अजमेर शहर की जो स्थापना थी वो ध्यान रखना अजय पाल ने की थी। अजय पाल ने ध्यान रखना अजमेर शहर की स्थापना की थी। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा 11वें का ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 12वां पढ़ो भाई जल्दी से बताइए क्वेश्चन नंबर 12वें का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, फटाफट जल्दी से पढ़िए।
जल्दी से पढ़िए, 12वें क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। 1757 में सिराजुद्दौला के द्वारा पराजित किया गया था, किसके द्वारा पराजित किया था? पहले आप सुनो, 1757 में होता है भाई साहब प्लासी का युद्ध, और यही वो युद्ध है, यही वो युद्ध है जिसके बाद भारत में अंग्रेजी सेना का वर्चस्व जो है स्थापित हो चुका था। और 1757 में जो सिराजुद्दौला था उसका जो युद्ध होता है वो अंग्रेजी शासक के रॉबर्ट क्लाइव के साथ होता है, रॉबर्ट क्लाइव के साथ होता है। बोलो भाई, हेस्टिंग के साथ नहीं होता भैया, रॉबर्ट क्लाइव के साथ होता है, Option number C, Robert Clive. बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं भाई गवर्नर में, मैं आपको एक एक करके सारे क्वेश्चन बता दूं। जो रॉबर्ट क्लाइव था वो बंगाल का पहला गवर्नर था, पहला गवर्नर आपका रॉबर्ट क्लाइव था। और अगर पूरे भारत का पूछा जाए कि पूरे भारत का पहला गवर्नर बताइए तो वो वारेन हेस्टिंग था, ठीक है। ये दोनों कंफ्यूजन रहते हैं, ध्यान रखना इस बात को। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 13वां। अरे वाह, ये प्रीवियस ईयर group d में आया हुआ क्वेश्चन है, ध्यान रखना, ये प्रीवियस ईयर group d में आया हुआ क्वेश्चन है, ध्यान से सॉल्व कीजिएगा, वैसे आसान सा क्वेश्चन है, जल्दी से पढ़िए और बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। निम्न में से किस तत्व के प्रतीक में केवल एक अक्षर होता है? निम्न में से किस तत्व के प्रतीक में केवल एक अक्षर होता है? फटाफट। सुधीर गुप्ता जी कह रहे हैं सर हेक्सा, डेका, मिली, सेंटी, इनमें से सब बड़ा छोटा बता दो सर। ओके, किसी दिन मैं फिजिक्स की ये सारे टॉपिक जो आपने बताए, ये सारे टॉपिक मैं आपको क्लियर कर दूंगा है। तो पहले आप बात कॉपर की करें तो कॉपर को Cu से, कार्बन को C से, क्लोरीन को Cl से, हरा कैल्शियम को Ca से। तो बताइए किसके अक्षर में, किसके प्रतीक में केवल एक अक्षर होता है? जल्दी बताइए। बिल्कुल, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा कार्बन। समझ में आ रहा है भाई सबको? तो कार्बन के दो अपर रूप हमेशा याद होना चाहिए, एक ग्रेफाइट, दूसरा डायमंड। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इस बात को ध्यान रखना। चलिए क्वेश्चन नंबर 14वां पढ़िए जल्दी से और बताइए क्वेश्चन नंबर 14 का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, जल्दी से पढ़िए। बिल्कुल टाइमिंग भाई सब लोग नोट करके रखिए, जितने भी बच्चे नए हैं मैं आपको बता दूं टाइमिंग रात 8 बजे है। डेली मैं आपको 45 क्वेश्चन लाऊंगा, मिक्स क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए। और बहुत जल्दी जो है इसका बहुत बड़ा रूप आपको देखने को मिलेगा। थोड़ा एग्जाम डेट नजदीक आ जाने दीजिए, क्योंकि जब तक एग्जाम डेट नहीं आएगी आपके अंदर जोश नहीं आएगा। जोश लाने के लिए थोड़ा सा सब्र कीजिए, ठीक है। आगे देखिए सीएनजी जिसे बोला जाता है compressed natural gas. Compressed natural gas का बताइए मुख्य घटक क्या होता है? तो मैं आपको बता दूं कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस यानी सीएनजी का जो मुख्य घटक होता है सर वो होता है ब्यूटेन।
Butane, option number B. तो ध्यान रखिएगा जो ब्यूटेन है सर वो सीएनजी में पाई जाती है, और सिगरेट का जो लाइटर होता है, सिगरेट का जो लाइटर होता है उसमें भी पाई जाती है। साथ साथ जो एलपीजी का सिलेंडर होता है उसमें भी ब्यूटेन होती है, लेकिन एलपीजी के सिलेंडर में ब्यूटेन के साथ साथ प्रोपेन भी होती है। उसके साथ साथ इथाइल मरकैप्टन भी होता है, ध्यान दीजिएगा, उसके साथ साथ इथाइल मरकैप्टन भी होता है, मरकैप्टन भी होता है बदबू के लिए, तो इथाइल मरकैप्टन भी उसमें होता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो सिगरेट के लाइटर में, सीएनजी में, एलपीजी में का मेन कंपोनेंट आपका ब्यूटेन ही होता है। और अगर बात केमिकल फॉर्मूले की की जाए तो मेथ एथ प्रोप ब्यूट, तो C4H10, C4H10 इसका केमिकल फॉर्मूला होगा। बात प्रोपेन की की जाए तो मेथ एथ प्रोप यानी C3H8, ये इसका केमिकल फॉर्मूला होगा। बात मीथेन की की जाए तो CH4 होगा, एथेन की की जाए तो C2H6 होगा। ठीक है, याद करके भाई सब लोग रखिएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 15वां। ये लीजिए, मैं इसको बार बार ये क्वेश्चन एक बार लेके आता हूं फिर लेके आता हूं ताकि आपका ये रिवाइज होता रहे। ठीक है। <laughs> सुगंध के लिए नहीं भैया, गंध के लिए, बदबू के लिए। ठीक है, ठीक है, कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस। चलिए 17वां G20 सम्मेलन 2023 की बताइए बैठक कहां होगी। G20 में हमेशा ध्यान रखना 19 देश होते हैं जबकि एक यूरोपियन संघ होता है। अगर बात G20 की बात की जाए तो G20 के बारे में तुम्हें सारी बैठक याद होनी चाहिए। 2019 की कहां होनी है, हुई है, 2020 की कहां हुई है, 2021 की कहां होनी है, 2022 की कहां होनी है, 2023 की कहां होनी है, 2024 की कहां होनी है। ये इतनी ढेर सारी बैठक ये आपको याद होनी चाहिए, ये आपको याद होनी चाहिए। चलिए बताई जाए तो 2019 की बात करते हैं तो ये जापान के ओसाका शहर में हुई है। 20 की बात करते हैं तो 20 वाली बैठक हुई है सऊदी अरब में, सऊदी अरब में। बात 21 की करते हैं तो 21 की बैठक होनी है इटली में। 22 की बात करते हैं तो 22 की बैठक होनी है इंडोनेशिया में, इंडोनेशिया में। बात अगर 23 की करते हैं तो 23 की बैठक कहां होनी, भारत में। और 24 की बात करते हैं तो ध्यान रखना 24 की बैठक होनी है ब्राजील में, ब्राजील में। तो ये सारी की सारी बैठक भाई सब लोग याद कर लो जल्दी से, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, क्या 2023 की पूछा जा रहा था, मतलब भारत मेरा सही आंसर होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16वां पढ़िए भाई जल्दी से और बताइए क्वेश्चन नंबर 16 का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, जल्दी से फटाफट पढ़िए।
जिन्होंने भाई अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया, पहले जल्दी से भाई सब लोग शेयर कर दो फटाक से। बिल्कुल एक बार जोरदार झटका दीजिए ताकि 200 का आंकड़ा तुरंत क्रॉस हो जाए। फटाफट जल्दी जल्दी। जापान के ओसाका शहर में होनी है, ध्यान रखना। ओसाका शहर जापान का मैनचेस्टर भी कहलाता है, यह भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। राउरकेला स्टील प्लांट, पहले ये सोचिए कि राउरकेला स्टील प्लांट है कहां, तो ये जो राउरकेला स्टील प्लांट है सर ये उड़ीसा में है, उड़ीसा में। और उड़ीसा ही एक ऐसा स्टेट है जहां पर हॉकी वर्ल्ड कप होता है, इस बात को ध्यान रखना। हॉकी वर्ल्ड कप उड़ीसा के दो शहर में होता है, तो भुवनेश्वर है, दूसरा राउरकेला है। तो बताइए इसकी स्थापना 1955 में किसके सहयोग से बनी थी, जल्दी बताइए। बिल्कुल, तो जिन्होंने ऑप्शन डी दिया है जर्मनी, एकदम सही है। तो जर्मनी के सहयोग से ध्यान रखना राउरकेला प्लांट बनाया गया था जर्मनी के सहयोग से, क्लियर है ना। तो ऑप्शन नंबर डी सही है। रूस में आपको बता दूं, रूस बनाया क्या है Bhilai steel plant, Bhilai steel plant जो है वो रूस की मदद से बनाया गया था। और एक और स्टील प्लांट है वो भी ध्यान रखिएगा रूस की मदद से बनाया गया था, मैं उसका नाम अभी बता दूंगा आपको। तो ध्यान रखिएगा भिलाई जो था बीएसपी वो रूस की मदद से बनाया गया था, लेकिन राउरकेला पूछा जाए जो उड़ीसा में सर वो जर्मनी के सहयोग से बनाया गया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 17वां। अरे ये क्वेश्चन मैं शायद कल करा चुका था, चलिए फिर जल्दी से मुझे कमेंट करके बता दो ये वाला क्वेश्चन मैं आपको, हाँ आज ऐसा हो गया था, मैंने इसलिए शुरुआत में ये लाइन बोल दी थी, ये लाइन मैंने शुरुआत में ही बोल दी थी क्योंकि वो थंबनेल धोखे से लग गया था, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से किसका जन्म डॉक्टर दिवस के तौर पे मनाया जाता है? डॉक्टर दिवस के तौर पे बताइए किसका जन्म मनाया जाता है, ठीक है। तो अगर मैंने कल भी बताया था जो डॉक्टर दिवस है वो कब से मनाया जाता है, 1 जुलाई 1991 से मनाया जा रहा है। 1 जुलाई 1991 से ध्यान रखना डॉक्टर दिवस मनाया जा रहा है। और डॉक्टर दिवस किसके जन्म पे मनाया जाता है, एक प्रकार से क्वेश्चन आपका रिवीजन क्वेश्चन हो गया, देखने वाला क्वेश्चन हो गया, आपको याद रहता है नहीं याद रहता। डॉक्टर विधान चंद्र राय, डॉक्टर विधान चंद्र राय जिसके जन्म पर 1 जुलाई 1991 से ही आपका डॉक्टर दिवस मनाया जाता है। Option number B is the right answer. देखो भैया अभी भी कुछ लोग ऑप्शन नंबर सी दे रहे हैं, जैसे आकाश ने सी दिया, सद्दाम हुसैन ने सी दिया, गलत बात है भाई। कल के वीडियो में मैंने आपको क्वेश्चन सॉल्व भी कराया था, फिर भी आपने नहीं सही कर पाए। चलिए क्वेश्चन नंबर 18वां देखिए, जल्दी से जवाब दीजिए। क्वेश्चन नंबर 18 बेटा, फटाफट जल्दी जल्दी जवाब दीजिए। बिल्कुल एक बार जोरदार तरीके से शेयर कर दो जिन्होंने अभी तक सेशन शेयर नहीं किया। शिवनंदन, विजय सिंह, श्वेता, ऋषभ, पुनीत, दीपू, अंकित, दिनेश, मनाली, जल्दी जल्दी फटाफट। निम्नलिखित में से किस युग्मों की एसआई इकाइयां समान है? एसआई यूनिट सेम है, हालांकि पहले वाले में कुछ नहीं पता चल रहा, छोड़ दो। संवेग और बल नहीं सर, संवेग की होती है न्यूटन सेकेंड, जबकि बल की होती है केवल न्यूटन, केवल न्यूटन। बल की होती है न्यूटन और दाब की होती है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। कार्य की होती है भाई साहब जूल, और एनर्जी की भी जूल होती है। सर इन्हीं दोनों की यूनिट सेम है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अभिषेक कुमार जी, फोर्स की यूनिट होती है न्यूटन और प्रेशर की यूनिट होती है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, समझे ना? थोड़ा ध्यान से पढ़ाई कीजिए नहीं तो लग जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ये लीजिए, ये देखिए अभी मंडे को ही जस्ट ये अवार्ड घोषित हुआ है। आपका बताना है 67वां राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड जो कि 22 मार्च, अभी 22 मार्च मंडे को ही घोषित हुआ है। और कहां ये घोषित हुआ है अवार्ड? न्यू दिल्ली में घोषित हुआ है। तो आपको बताना है कि 67वें राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का बताइए अवार्ड किसे मिला है। 22 मार्च न्यू दिल्ली, इस बात को ध्यान में रखेंगे, ठीक है। बोलो भाई, तो ध्यान रखिएगा 67वें राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता बनाए गए उनका नाम है मनोज बाजपेयी और धनुष। मनोज बाजपेयी और धनुष, धनुष तो आपको पता होगा ना, रजनीकांत के दामाद है। धनुष ने एक मूवी की थी, उस मूवी का नाम था असुरन। काफी बढ़िया मूवी है भाई, मैं एक बार ये भी बता चुका हूं आप लोगों को। और धनुष को दक्षिण भारत के लिए, ध्यान दीजिएगा, दक्षिण भारत का दादा साहब फाल्के अवार्ड भी मिला है असुरन मूवी के लिए। और मनोज बाजपेयी तो जो तो मूवी के लिए मिला है, उनकी मूवी का नाम है आपका भोसले। तो ध्यान रखना मनोज बाजपेयी जी की मूवी है भोसले, तो इन मूवी के लिए इनको आपका 67वें बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है, ऑप्शन नंबर डी। कहां पर हुआ याद रखिएगा सब लोग, कहां पर हुआ है? न्यू दिल्ली, 22 मार्च। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर जल्दी से पढ़ेंगे 20वां। अच्छा आप मुझे बता सकते हो 22 मार्च को कौन सा दिवस होता है? मुझे बताइए, कमेंट करके बता सकते हो 22 मार्च को कौन सा दिवस होता है? जल्दी से फटाफट। भारतीय नौसेना की बताइए ऑपरेशन संकल्प के तहत किस देश के साथ पैसेस, पैसेस PASSEX, तो बताइए पैसेस जो अभियान है ये अभियान किस देश के साथ किया है भारतीय नौसेना ने? जल्दी से बताइए फटाफट।
अब 20 का आंसर दीजिए, बहरीन है कि इथोपिया है कि सऊदी अरब है कि ओमान है, फटाफट बताइए। तो जो पैसेज आपका अभ्यास हुआ है वो भी नौसेना के साथ अभ्यास, ये अभी रिसेंटली में हुआ है और ध्यान रखिएगा ये हुआ है बहरीन के साथ। तो बहरीन के साथ अभी रिसेंटली में ही पैसेज अभियान हुआ है भारतीय नौसेना का। बिल्कुल बिल्कुल, वो वर्ल्ड वाटर डे, विश्व जल दिवस, ये 22 मार्च को मनाया जाता है, एकदम सही बता रहे हैं, 22 मार्च को, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 पढ़ो भाई जल्दी से और बताइए क्वेश्चन नंबर 21 का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, फटाफट से जल्दी जवाब दीजिए। एक बार भाई सब लोग जोरदार तरीके से एक बार और शेयर कर दो, फटाफट जल्दी जल्दी शेयर करते रहिए। बहरीन याद रखना है, पैसेज, नौसेना, नौसेना अभ्यास, युद्ध अभ्यास बहरीन। चलिए अगला क्वेश्चन, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम बताइए कब पारित हुआ? हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब पारित हुआ है, आपको सन बताइए। तो ध्यान रखिएगा ये जो हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम है सर, ये 1856 में ही पारित हुआ है। और उस समय आपका गवर्नर जनरल कौन था? तो उस समय ध्यान रखना गवर्नर जनरल था लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग, तो लॉर्ड कैनिंग के समय ही ध्यान रखिएगा हिंदू पुनर्विवाह अधिनियम पारित हुआ था, लॉर्ड कैनिंग 1856। अच्छा, ये काफी अच्छा था, लेकिन फिर भी देखिए इसके शासनकाल में यानी 1857 में आपका क्रांति भी हो जाती है, 1857 की क्रांति भी हो जाती है। चलिए क्वेश्चन नंबर 22, यह काफी आसान सा क्वेश्चन है, जल्दी से इसका आंसर दे दो भाई सब लोग, फटाक से जल्दी से आंसर दे दीजिए। बिल्कुल लॉर्ड कैनिंग के समय में था, यह भी आपको पता होना चाहिए। निम्न में से किस नदी पर सबसे अधिक पथ परिवर्तन किया जाता है? जल्दी बताइए कौन सी नदी सबसे अधिक पथ परिवर्तन करती है? फटाफट जल्दी से आंसर दीजिए क्वेश्चन नंबर 22 का। सोन नदी, गंडक की कोसी की गंगा। तो ध्यान रखना सबसे अधिक पथ परिवर्तन करने वाली जो नदी है सर वो है बिहार की कोसी नदी। बिहार की कोसी नदी इतना ज्यादा पथ परिवर्तित करती है कि अगर सूखा पड़ेगा तो सूखा ही पड़ जाएगा और अगर बाढ़ आएगी तो बाढ़ ही आ जाती है, इसलिए इसको बिहार का शोक भी कहते हैं। बिहार का शोक कोसी नदी है, जबकि बंगाल का शोक दामोदर नदी है। ये दोनों आंसर भाई आपको याद होने चाहिए। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 23, एक छोटा सा नन्ना सा न्यूमेरिकल है, जल्दी से इसको अटेम्प्ट करेंगे और देखेंगे इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। बहुत ध्यान से देखिए ये वाला क्वेश्चन फटाक से। बिल्कुल 12 किलोग्राम द्रव्यमान की एक वस्तु को, ठीक है, वस्तु को एक निश्चित ऊंचाई पर रखा जाता है जिससे स्थितिज ऊर्जा 480 जूल हो जाती है। तो वस्तु की भूमि से ऊंचाई बता दो, तो हमें u बराबर फॉर्मूला इस्तेमाल करना पड़ेगा mgh।
सर you है 480, द्रव्यमान है 12, जी की वैल्यू है 10 और जोड़े एच। तो भैया 10 से 0 कैंसिल, 12 48 को कितनी बार कैंसिल करेगा, 12 चौको 48, यानी आंसर आने वाला है 4 मीटर। U बराबर mgh लगाया, 12 चौको 48, यानी आंसर आ गया 4 मीटर। बोलो भाई, तो 23वें का correct answer option number C हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी 4 मीटर। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 24, पढ़िए जल्दी से और बताइए क्वेश्चन नंबर 24 का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। बिल्कुल दीपू, नीतू, विश्व, सद्दाम हुसैन, जितने भी बच्चे वेरी गुड वेरी गुड। भाई न्यूमेरिकल को अटेम्प्ट करने की आदत सबकी होनी चाहिए। बार बार मैं आपको एक बार बताता हूं, संवाद कौमुदी पत्र के बताइए संपादक कौन है। तो ध्यान रखना, जब भी कभी बात की जाएगी संवाद कौमुदी पत्र, तो ये जो आपका पत्रिका थी इसके जो संपादक थे उनका नाम है राजा राम मोहन राय। सती प्रथा के अंत के लिए लोगों को जगाने का काम इस पत्रिका ने किया था। तो लोगों को जगाने का काम इस पत्रिका ने किया था सती प्रथा के अंत के लिए, और यह पत्रिका प्रकाशित की गई थी राजा राम मोहन राय द्वारा। बोलो ऑप्शन नंबर 1, सती प्रथा का अंत राजा राम मोहन राय। अंग्रेजों में पूछा जाए तो लॉर्ड विलियम बेंटिन। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 25वां, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ध्यान से भाई क्वेश्चन नंबर 25वां पढ़ेंगे, फटाफट से जल्दी से पढ़िए और बताइए क्वेश्चन नंबर 25 का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। जल्दी जल्दी पढ़िए भाई, बिल्कुल फटाफट जल्दी जल्दी पढ़िए। जिन्होंने भाई अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया भाई जल्दी से एक बार लाइक कर दो, फटाफट जल्दी जल्दी लाइक कर दीजिए जिन्होंने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया, जल्दी से। भारत में सबसे पहले मानव विकास report, human development index, shortcut में इसको बोलते हैं HDI, human development index. मैं आपको बता दूं जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है ना, वो किस आधार पर दी जाती है, वो दी जाती है स्वास्थ्य, कि आपके राज्य का, आपके देश का स्वास्थ्य कैसे है, लोगों का स्वास्थ्य कैसा है। स्वास्थ्य के साथ साथ शिक्षा, और शिक्षा के साथ साथ ध्यान रखना जीवन जीने का स्तर, जीवन स्तर, इन तीनों को आधार मानते हुए ध्यान रखना ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जारी होता है। और ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की बात करते हैं तो अभी 2020 में 189 देशों में, 189 देशों में 131वीं रैंक, ध्यान दीजिएगा 131वीं रैंक भारत की थी 189 देशों में, ये रैंक इंडिया की थी, 2020 की बात कर रहे हैं। और भारत में सबसे पहले ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स कब जारी हुआ? ये जारी हुआ 1972 में। और सबसे पहले किस राज्य में जारी हुआ है ये ध्यान रखना है, ये जारी हुआ है मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में ही सबसे पहले ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की बात की गई थी 1972 में। बोलो भाई बात सबको क्लियर है ना? तो 1972 भाई सबको याद रहेगा ना? फटाफट जल्दी से बताइए, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किसमें दिया जाता है? स्वास्थ्य, शिक्षा और जीवन स्तर। और 2020 में जो इसकी रैंक थी वो 131वीं थी 189 देशों के बीच में।
चलिए क्वेश्चन नंबर 26, ये इंडेक्स भी भाई बहुत जरूरी है। मतलब कल मैंने वो वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स बताया था, उसमें आपका 139वां नंबर था भारत का। उसी तरह से यहां पर भी भारत बहुत ज्यादा आगे नहीं है, पीछे ही है। कोरोना वायरस परफॉर्मेंस इंडेक्स में भारत का बताइए स्थान कौन सा है। मतलब सीधा सा यह है कि कोरोना वायरस से निपटने के लिए भारत को किस नंबर पर रखा गया है, जो पहले नंबर पे होगा इसका मतलब उसने सबसे बढ़िया तरीके से निपटा होगा। तो ध्यान रखना ये जो कोरोना वायरस इंडेक्स है ना सर, ये जो जारी हुआ है ये 98 देशों के बीच जारी हुआ है। टोटल 98 देश है और 98 देशों में जो पहले नंबर पे है सर वो न्यूजीलैंड है। मतलब न्यूजीलैंड ने कोरोना वायरस से सबसे बढ़िया तरीके से निपटा है, सबसे बढ़िया तरीके से निपटा है। लेकिन भारत की बात की जाए तो भारत ने यह स्थान लिया है 86 नंबर। 86 जो रैंकिंग है वो ध्यान रखना भारत की है। तो 98 देशों में भाई 98वां देश तो सबसे बेकार वाला देश होगा, लेकिन भारत भी कुछ बहुत ज्यादा खास अच्छे तरीके से नहीं निपटा, बहुत ज्यादा खास अच्छे तरीके से नहीं निपटा। समझ पा रहे हैं ना भाई सब लोग? ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 86वां। और रैंकिंग भी देखो केवल 98 देशों के बीच बना। हाँ, न्यूजीलैंड ने बढ़िया तरीके से निपटा है, न्यूजीलैंड की राजधानी है वेलिंगटन। चलिए क्वेश्चन नंबर 27, जल्दी से जवाब दीजिए। क्वेश्चन नंबर 27 का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, फटाक से जल्दी से पढ़िए। ठीक है, जल्दी जल्दी भाई सब लोग जवाब देते रहिए। नागार्जुन बताइए कौन थे? जैन हिंदू थे। अब नागार्जुन आप साउथ की मूवी मत चले आना, कह देना none of these, sir option ही नहीं है। नागार्जुन तो साउथ की, अरे तो ऑप्शन के हिसाब से बताइए ना। तो जैन हिंदू, बौद्ध दार्शनिक, हिंदू दार्शनिक, मुस्लिम सूफी संत। आपको बताना है कि नागार्जुन का संबंध इनमें से क्या है या ये कौन है, जल्दी से बताइए कमेंट करके फटाफट। बिल्कुल सब लोग भाई, सब लोग जल्दी जल्दी शेयर कर दो, एक बार जोरदार झटका दीजिए ताकि 200 क्रॉस कर जाए फटाक से। तो ध्यान रखिएगा जो आपका नागार्जुन है, मुस्लिम सूफी संत तो नहीं हो सकते, नाम ही नहीं मिल रहा। तो ये थे ध्यान रखना बौद्ध दार्शनिक, बौद्ध दार्शनिक थे आपका Nagarjuna. Option number B is the right answer. बिल्कुल, तो जिन्होंने बी आंसर दिया है वो एकदम सही है, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 28, पढ़िए जल्दी से और बताइए क्वेश्चन नंबर 28 का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, आपके सामने स्क्रीन पर है, फटाफट जल्दी से पढ़िए। फीफा वर्ल्ड कप से क्वेश्चन है भैया, क्योंकि हर बार मैं चीजें रिपीट जरूर कराता हूं ताकि आप अगर भूलने वाले हो तो याद आ जाए, हां सर मजा आ गया, याद आ गया। बताइए 2026 में होने वाला 23वां फीफा विश्व कप आयोजन बताइए किस देश में किया जाएगा। तो फीफा वर्ल्ड कप के बारे में सुन लीजिए, 2018, 2022 और 2023, 2026, ये तीनों फीफा वर्ल्ड कप आपको रटे हुए होने चाहिए। 18 वाला कहां हुआ है सर? ये रूस में हुआ है, रसिया में हुआ है।
22 वाला कहां होना है? कतर में होना है। जबकि 2026 वाला कहां होना है सर? ये यूएसओ में भी होना है, कनाडा में भी होना है और साथ साथ मैक्सिको में भी होना है। ये तीनों देशों को मिला के होना है मैक्सिको में। तो 2026 का अगर पूछा जाए तो उपरोक्त में से सभी, ऑप्शन नंबर डी, ये तीनों याद कर लो। सबसे ज्यादा बार फीफा वर्ल्ड कप किसने जीता है? सबसे ज्यादा बार पूछा जाए तो ध्यान रखना सबसे ज्यादा बार जीता है ब्राजील ने। सबसे पहला वाला फीफा वर्ल्ड कप किसने जीता? वो जीता था उरुग्वे ने। उरुग्वे ने सबसे पहला वाला फीफा वर्ल्ड कप जीता था। लेकिन सबसे ज्यादा बार वाला पूछा जाए तो ध्यान रखना सबसे ज्यादा बार जीता था ब्राजील ने। ये क्वेश्चन आ चुका है। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर 29, ये लीजिए। कल मैंने ये क्वेश्चन का आंसर बताया था और आज दूसरी तरीके से क्वेश्चन पूछा गया है। आज ये क्वेश्चन दूसरी तरीके से पूछा गया है, बस ये चेक करने के लिए कि आपने जो है इसको याद रखा है कि नहीं याद रखा है। जल्दी से बताइए। हाल ही में भारत सरकार ने गांव में सस्ते एलईडी, ध्यान दीजिएगा, सस्ते LED light emitted diode, light emitted diode bulb वितरण करने के लिए कौन सी योजना लॉन्च की है? कितने एलईडी वितरित किए जाएंगे? 1.5 करोड़ एलईडी गांव में वितरित किए जाएंगे। तो उस योजना का नाम बता दो और किस राज्य से यह योजना शुरू हो रही है उस राज्य का भी मुझे नाम बता देना, ठीक है? बिल्कुल। तो जितने बच्चे डेली आते हैं उनको पता भी है, सब बच्चे एकदम सही कमेंट दे रहा है। ग्राम उजाला योजना, ग्राम उजाला योजना के तहत ही गांव में 1.5 करोड़ एलईडी बल्ब बांटे जाएंगे, क्योंकि गांव में अभी भी देखिए 100 वाट के बल्ब लगे हुए, तो उन बल्बों को हटाने के लिए ग्राम उजाला। और किस राज्य से यह योजना शुरू हो रही है? बिहार, बिहार राज्य से शुरू। अच्छा, बिहार में एक जिला है, शायद मैं गलत नहीं हूं, आप सही कर देना, आरा नाम का जिला है क्या बिहार में? तो बिहार के आरा नामक जिले से ही यह योजना शुरू हो रही है। बिहार के आरा नामक जिले से, थोड़ा मुझे बताना ये जिला है कि नहीं, थोड़ा मुझे मिस हो रहा है ये चीज। क्लियर है? बताना जल्दी से कमेंट करके। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 30, ये लीजिए, फटाफट जल्दी से पढ़िए और बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। फटाफट जल्दी जवाब दीजिए भाई एक बार और जोरदार सब लोग शेयर, सेशन को शेयर कर दो। पहले हम लोग 200 का आंकड़ा अभी तक शुरू नहीं कर पाए, स्टार्ट नहीं कर पाए। जल्दी से पहले सब लोग 10 सेकंड का समय लो, जल्दी से सब लोग 10 सेकंड का समय लीजिए और फटाफट से जल्दी से एक बार सेशन को पहले शेयर कर दो ताकि जो है 200 का आंकड़ा तुरंत हो जाए। बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना बताइए किस देश से हुई? हाँ, ये नाम नहीं याद आ रहा था। तो सोवियत संघ ध्यान रखना, बोकारो और भिलाई, बोकारो और भिलाई, इन दोनों की जो स्थापना हुई है ये सोवियत संघ से हुई है, सोवियत संघ के सहयोग से हुई है, ठीक है। तो बोकारो और स्टील, बोकारो और भिलाई। लेकिन जर्मनी की बात करते हैं तो ध्यान रखना है, इसने राउरकेला जो प्लांट है वो जर्मनी के सहयोग से खोला गया है। ये तीनों बातें पूछी जाती है, याद करके रखना। राउरकेला जर्मनी है, बोकारो और भिलाई सोवियत संघ की मदद से है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 31वां पढ़िए जल्दी से, बताइए क्वेश्चन नंबर 31 का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल, जल्दी जल्दी भाई सब लोग एक बार और सेशन को शेयर कर दो ताकि, ठीक है, जल्दी जल्दी पढ़िए। Engineering research and development policy 2021, हालांकि ये पॉलिसी ये राज्य की सरकार इससे पहले भी ला चुकी है, लेकिन बस आगे 2021 लगा दिया। तो engineering research and development policy 2021, बताइए यह पॉलिसी किस राज्य की सरकार ने लॉन्च की है। यहां पर बात इंजीनियरिंग एंड डेवलपमेंट की बात आई है तो इंजीनियर्स डे भी बता दीजिए मुझे कि इंजीनियर्स डे कब मनाया जाता है, ठीक है। तो जिन्होंने आंसर दिया है कर्नाटक, वो एकदम सही है। ध्यान रखना ये जो कर्नाटक है ना, कर्नाटक की राज्य सरकार ने ही आपका इंजीनियरिंग में होने वाले रिसर्च और डेवलपमेंट पॉलिसी को लॉन्च किया है, कर्नाटक की सरकार, ठीक है। न्यूमेरिकल कराओ, दीपक जी ना बोलकर आप ये बोलते कि न्यूमेरिकल भी कराओ तो मुझे ज्यादा अच्छा लगता, ठीक है। ये लीजिए जल्दी से न्यूमेरिकल आपके सामने आ गया, फटाफट जल्दी से पढ़िए। और न्यूमेरिकल की क्लास मैं एक दिन लगाऊंगा, आप परेशान बिल्कुल मत होइए। हफ्ते में एक दिन भी न्यूमेरिकल की क्लास चलेगी तो वो भी दोस्त मेरे बहुत बड़ी होगी, बहुत बढ़िया होगी। 4 ओम प्रतिरोध की 4 कुंडली को श्रेणी क्रम में जोड़ा जा रहा है, तो बताइए उनका नेट प्रतिरोध। अरे सर श्रेणी में जोड़ा जा रहा है ना, तो श्रेणी में जो नेट रेजिस्टेंस होता है वो R1 plus R2 plus R3 plus R4 हो जाएगा। और 4 ओम की है 4 कॉइल, तो 4 प्लस 4 प्लस 4 प्लस 4, यानी आंसर आने वाला है 16 ओम, आंसर आने वाला है 16। तो श्रेणी क्रम में जोड़ा जाएगा तो आंसर आपका 16 आएगा। लेकिन अगर यही समांतर क्रम में जोड़ा जाता ना तो आंसर आता है 4/4 यानी 8 ओम। तो ये 8 ओम आंसर आता है जब आप जोड़े थे समांतर क्रम में, और श्रेणी क्रम में जोड़ा जा रहा है तो आंसर आएगा 16 ओम। समझ में आ गया ना? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 33 पढ़िए जल्दी से। अरे वाह, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये, आगे आने वाले एग्जामों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, ये आगे आने वाले एग्जामों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा भाई वाला क्वेश्चन, ठीक है। जल्दी से पढ़िए और बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए फटाफट। वर्ष 2021 में किसे, यहां से इन्वर्टेड कॉमा लगाना, चैंपियन Publisher of the year, champion publisher of the year award दिया गया है ना। तो जो हमारे कह सकते हो न्यूज़पेपर आते हैं, मैगजीन आती है, जैसे Indian Express, Dainik Bhaskar, the Hindu group, Times of India, आपको बताना है कि इनमें से किसको champion publisher of the year के अवार्ड से नवाजा गया है 2021। अच्छा, अवार्ड 2021 को में दिया गया है, लेकिन ये जो आपका रिव्यू है ये 2020 का है। तो 2020 के आधार पर जो अवार्ड दिया गया है वो 2021 को दिया गया है। ठीक है, जल्दी से पढ़िए, इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। इंडियन एक्सप्रेस की दैनिक भास्कर की the Hindu group की टाइम्स ऑफ इंडिया। तो क्या लग रहा है, कोई बात नहीं, तो याद कर लो जिनको नहीं याद है, the Hindu group, the Hindu group को ध्यान रखना, champion publisher of the year का अवार्ड दिया गया है 2021 के लिए the Hindu group. यानी आप ये भी कह सकते हो इन शॉर्ट कि जो the Hindu group है सर, वो ऐसी पत्रिका बन चुकी है जो कि कह सकते हो सबसे बेस्ट रही है 2020 के लिए, द हिंदू। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 34वां पढ़िए भाई जल्दी से। जितने बच्चे बोल रहे हैं कि सर न्यूमेरिकल की क्लास लीजिए, मैं न्यूमेरिकल क्लास लूंगा मेरे दोस्त, हफ्ते में एक दिन भी न्यूमेरिकल बहुत है, है ना, तो आप उसके लिए परेशान बिल्कुल भी मत होइए दोस्त। अगर आप परेशान रहोगे तो मुझे कतई अच्छा नहीं लगेगा, बहुत बेकार सा लगेगा, मैं आपको पहले बता दूं। ठीक है, भारत में बताइए गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत दिया गया था? पहले मैं आपको बता दूं, गरीबी हटाओ का जो नारा दिया गया था ना, वो इंदिरा गांधी द्वारा दिया गया था। इंदिरा गांधी द्वारा गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था और किस वर्ष दिया गया था? ये दिया गया था 1978। 1978 के आम चुनाव में गरीबी हटाओ का नारा इंदिरा गांधी ने 1978 में दिया था। लेकिन जब ये नारा दिया गया तो ये नारा अगली पंचवर्षीय योजना यानी पांचवी पंचवर्षीय योजना जो कि हुई थी 1974 से लेकर 1979 के बीच, 1974 से 79 के बीच पांचवी पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य बन गया। तो गरीबी हटाओ का नारा ये पांचवी पंचवर्षीय योजना का ही उद्देश्य था। Option number B is the right answer. लेकिन इंदिरा गांधी ने 1978 में ही दे दिया था, मैं आपको पहले बता दूं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 35वां। अरे वाह, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, जल्दी से पढ़ेंगे और बताएंगे इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। जल्दी से पढ़िए भाई, ये क्वेश्चन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। फटाफट जल्दी जल्दी थोड़ा लाइक भी करते रहिए, देखने वालों की संख्या 200 है तो लाइक कर दीजिए। जिन्होंने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया पहले दबा के लाइक कर दो फटाक से। किस राज्य ऑब्लिक संघ शासित राज्य सरकार ने देशभक्ति बजट पेश किया है?
अच्छा, राज्य में किस राज्य ने देशभक्ति बजट पेश किया है सबसे पहले यह बताइए, और यह भी बताइए सबसे पहला पेपरलेस बजट किस राज्य ने पेश किया है। तो अगर सबसे पहला पेपरलेस बजट पूछा जाता कि बताइए सबसे पहला पेपरलेस बजट किसने पेश किया है, तो वो उत्तर प्रदेश की सरकार ने पेश किया। लेकिन जो देशभक्ति बजट है वो किस राज्य की सरकार ने पेश किया है, वो दिल्ली ने पेश किया है और अपने बजट का नाम देशभक्ति बजट दिया है। 69,000 करोड़, 69,000 करोड़ का बजट पेश किया है दिल्ली की सरकार ने, नाम दिया है देशभक्ति budget. Option number D, Delhi की सरकार, केजरीवाल एकदम सही बता रहे हैं। अब ये ना हो कि कोई केजरीवाल का नाम ले तो खांसने लगे एक दो लोग, ऐसा नहीं करिएगा है। चलिए आगे पढ़िए, क्वेश्चन नंबर 36, जल्दी जवाब दीजिए क्वेश्चन नंबर 36 का। हाँ, पेपरलेस बजट उत्तर प्रदेश एकदम सही है। और यह भी ध्यान रखिएगा 2021 में जो पेपरलेस बजट पेश हुआ है वो पहली बार अपने भारत में पेश हुआ है। जल्दी से पढ़िए अगला क्वेश्चन। हाल ही में लॉन्च हुई उत्कर्ष 2022, उत्कर्ष 2022 किसकी पहल है, बताइए जल्दी से। उत्कर्ष जो 2022 है आपको बताना है कि इनमें से किसकी पहल है, नीति आयोग की पहल है, वित्त मंत्रालय की, इसरो की, भारतीय रिजर्व बैंक की। जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइए। क्वेश्चन नंबर 36 का भाई सब लोग आंसर दो। तो उत्कर्ष 2022 सुन लेना, आरबीआई ने क्या किया है कि अपने से जितने भी छोटे बैंक हैं उनको सुधार लाने के लिए, उनमें सुधार लाने के लिए एक योजना, एक पहल की शुरुआत की गई है उत्कर्ष 2022। तो उत्कर्ष 2022 की जो शुरुआत है वो ध्यान रखना आरबीआई ने की थी। आरबीआई ने इसलिए की है ताकि 2022 तक जितने भी इनसे छोटे बैंक है उसमें सुधार आ सके, डेवलप हो सके। अगर बात आरबीआई की आई है तो ध्यान रखना आरबीआई की जो स्थापना है वो 1935 में हुई थी। और मुख्यालय पूछा जाए कि बताइए मुख्यालय कहां है, मुंबई में है। आरबीआई के पहले गवर्नर ओसबोर्न स्मिथ, पहले भारतीय गवर्नर सीडी देशमुख, ये सारी की सारी बातें आपको पता होना चाहिए। तो उत्कर्ष 2022 याद रहे ना, क्या है उत्कर्ष 2022 अपने से छोटे बैंकों के लिए कह सकते हो सुधार के लिए यह योजना लाई गई है, उत्कर्ष 2022। ठीक है, जल्दी से पढ़िए और बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए, फटाफट जल्दी से पढ़िए। सरल आवर्त गति करते हुए कण की माध्य स्थिति से x दूरी पर स्थितिज ऊर्जा पूछी जा रही है। माध्य स्थिति से x दूरी पर स्थितिज ऊर्जा पूछी जा रही है। तो सुनो भाई, तीन फॉर्मूले पूछे जा सकते हैं, एक तो स्थितिज ऊर्जा का, दूसरा गतिज ऊर्जा का, तीसरा टोटल एनर्जी का। तो ये जो फॉर्मूला लिखा हुआ है half m omega square a square minus x square, तो a square minus x square ये सर काइनेटिक एनर्जी होती है। और इसके साथ केवल एक्स स्क्वायर ले लेना, केवल एक्स स्क्वायर ले लेना तो पोटेंशियल एनर्जी बन जाएगी। और एक्स स्क्वायर ना लेके ए स्क्वायर बस लेना, केवल ए स्क्वायर लेना तो वो बन जाएगी टोटल एनर्जी। ये तीनों के तीनों फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए।
तो half m omega square a square minus h square kinetic energy है। लेकिन भाई केवल एच स्क्वायर ले लो पोटेंशियल एनर्जी, केवल ए स्क्वायर ले लो टोटल एनर्जी, काम खत्म। बोलो भाई। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 38वां, बहुत नन्ना सा बहुत छोटा सा न्यूमेरिकल है, बहुत जल्दी ये न्यूमेरिकल सॉल्व कर लेंगे, बहुत छोटा सा न्यूमेरिकल है, ठीक है। फटाफट जल्दी से पढ़ते हैं और देखते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। मध्यमान स्थिति से 3 सेंटीमीटर की दूरी पर, 3 सेंटीमीटर दूरी, सर ये आपको x दे दिया गया है, गति करते हुए एक कण का त्वरण 12 है, ठीक है। तो बताइए इसका आवर्तकाल क्या होगा। तो आपको पता होना चाहिए कि SHM के लिए जो त्वरण का फॉर्मूला होता है वो होता है ओमेगा स्क्वायर एक्स, याद कर लेना। F त्वरण का फॉर्मूला ओमेगा स्क्वायर एक्स होता है। F कितना है सर, त्वरण है 12, ओमेगा मुझे निकालना है, और x कितना है 3, तो 3 छोटो 12 तो 4 आएगा, लेकिन अंडर रूट लिया जाएगा तो ओमेगा बराबर 2। लेकिन इन्होंने ओमेगा नहीं पूछा था, मुझसे आवर्तकाल पूछ रहा था, तो ओमेगा की जगह पे लिख देना 2 पाई बटे टी बराबर 2, 2 पाई बटे टी बराबर 2, तो 2 से 2 कैंसिल, टी इधर आएगा तो टी का मान पाई के बराबर आ जाएगा, टी का मान पाई के बराबर आ जाएगा। और पाई थोड़ा इसको सही कर लेना, पाई का मान 3.14 होता है, ऑप्शन नंबर डी। तो टी इधर आ जाएगा तो टी की जगह पर पाई आ जाएगा। बोलो भाई समझ में आ गया ना? ओमेगा बराबर 2 है, लेकिन 2 पाई बटे टी होता है तो 2 से 2 कैंसिल, टी बराबर 3.14 सेकेंड आ जाएगा। तो बहुत ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं था, इस बात को ध्यान रखिएगा, आसान सा क्वेश्चन था। ओमेगा है कोड़ी वेग, लेकिन मुझे आवर्तकाल पूछा जा रहा था। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें भी आपको पता होना चाहिए किसको क्या कहते हैं। कई बार डायरेक्ट इससे क्वेश्चन आएगा, यानी लाइन से क्वेश्चन डायरेक्ट आएगा, मैं आपको पहले बता दूं, एकदम डायरेक्ट आएगा, ठीक है, बहुत ध्यान से देखना। सरल आवर्त गति करते हुए किसी कण का विस्थापन, अब ये देखो, ये जो समीकरण मुझे दिया गया है सर, ये विस्थापन समीकरण है। बोला जा रहा है कि बताइए आवृत्ति बताइए क्या होगी, आवृत्ति बताइए। तो पहले सुनो, ये जो विस्थापन समीकरण में सबसे पहले लिखा होता ना, ये होता है एम्पलीट्यूड, हिंदी में इसको आयाम कहते हैं। अगर आयाम पूछा जाता तो मैं डायरेक्ट बता देता 0.05। आगे ये जो टर्म आता है ना, ये टर्म, ये एक्चुअली में ओमेगा इंटू टी होता है, लेकिन टी पहले से है तो ओमेगा बराबर हो जाएगा 4 पाई। लेकिन सवाल में उन्होंने ओमेगा नहीं पूछा, आवृत्ति पूछा है, और आवृत्ति का मतलब होता है कि ओमेगा की जगह 2 पाई एन बराबर 4 पाई कर लो, 2 पाई एन बराबर 4 पाई कर लीजिए, तो 2 पाई से ये 4 पाई दो बार कैंसिल, तो आवृत्ति एन बराबर 2 आ गया, आवृत्ति एन बराबर 2 आ गया, ऑप्शन नंबर डी आंसर सही हो जाएगा।
क्लियर है ना? तो 39 का भाई सबको आंसर सबको समझ में आ गया? जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइए, 39 क्वेश्चन सबको समझ में आ गया? फटाफट जल्दी से बताइए। चलिए 40वां देखिए, 40वां देखिए है तो भाई ये छोटा सा क्वेश्चन, लेकिन इसके लिए तुम्हें कॉन्सेप्ट बड़ा तगड़ा आना चाहिए। बहुत ध्यान से सुनना क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है। सरल आवर्त गति में क्या नियत रहता है? सरल आवर्त गति में क्या नियत रहता है? तो मैं आपको बता दूं, जब भी कभी सरल आवर्त गति होती है तो गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा हमेशा बदलती है और प्रत्यानयन बल भी हमेशा बदलता है। बीच वाली पोजीशन पे प्रत्यानयन बल जीरो और सबसे एक्सट्रीम वाली पोजीशन पे सबसे ज्यादा रहता है। तो क्या चीज नहीं बदलती भाई? ये तीनों चीजें बदलती है, ये तीनों चीजें बदलती है। तो क्या नियत रहता है, मतलब क्या नहीं बदलता? तो आपका आंसर होगा आवर्तकाल, टाइम पीरियड। ध्यान रखिएगा, किसी भी गतिज ऊर्जा भैया बदलती है। गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला याद करो, half m omega square a square minus x square होता है। विस्थापन एक्स हमेशा बदलेगा, गतिज ऊर्जा बदलेगी बिल्कुल। तो जितने भी लोग ऑप्शन नंबर डी दे रहे हैं एकदम सही है, टाइम पीरियड ध्यान रखिएगा, बाकी सब चीजें बदलती हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 41, 41 पढ़िए जल्दी से बताइए क्वेश्चन नंबर 41 का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए फटाफट। जिन्होंने भाई अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया पहले जल्दी से लाइक कर दीजिए, फटाफट जल्दी जल्दी लाइक भी करते चलिए। आईपीएल 2021 का आयोजन बताइए कब से कब तक होना है। आईपीएल 2021 में अगर पूछा जाता है कि सबसे महंगा खिलाड़ी बताइए कौन बिका है, तो आपका आंसर होगा Chris Morris. Chris Morris IPL के इतिहास का सबसे महंगा खिलाड़ी बिका है। लेकिन अगर पूछा जाए आयोजन बताइए कब से कब तक होना है, तो 9 अप्रैल से लेकर 30 मई तक, 9 अप्रैल से लेकर 30 मई तक आईपीएल का आयोजन चलना है। ऑप्शन नंबर बी इसका उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 42 पढ़िए जल्दी से पढ़िए। ये क्वेश्चन मैंने रिपीट किया है, इसलिए रिपीट किया है क्योंकि ये वाले क्वेश्चन को आपको पता ही होना चाहिए। इसरो, डीआरडीओ, इनसे रिलेटेड जितनी भी संस्थाएं उन सारे क्वेश्चन भाई सबको पता होना चाहिए, इस बात को ध्यान रखिएगा, इसलिए मैंने ये वाला क्वेश्चन रिपीट किया। हाँ, लास्ट वाला जो मैच है वो मोदी जी के स्टेडियम में हो रहा है, मोटेरा स्टेडियम में फाइनल मैच, इस बात पर ध्यान रखिएगा। हाल ही में इसरो ने किस प्रक्षेपण यान के द्वारा ब्राजील के अमेजोनिया 1 उपग्रह को लॉन्च किया है? जल्दी बताइए, अमेजोनिया 1 उपग्रह को किसने लॉन्च किया है? तो अमेजोनिया जो 1 उपग्रह है ना, ये इसरो ने लॉन्च किया है 27 फरवरी को।
18 + 8, 18 + 8, यहां जो 8 है ना ये अमेजोनिया है। ये उपग्रह जो अमेजोनिया है सर ये ब्राजील का है। किसका है? ब्राजील का है। तो मैं आपको बता दूं भारत में सैटेलाइट लॉन्चिंग की जो कॉस्ट है ना बहुत कम है, इसलिए अदर कंट्री क्या करते हैं कि कहते हैं कि लो भाई हमसे पैसा ले लो, हमारा भी लॉन्च कर दो। और ये जो लॉन्च किया है ये PSLV C51 से लॉन्च किया है, PSLV C51 से लॉन्च किया है, इस बात को ध्यान रखना। ऑप्शन नंबर बी 18 + 8। चलिए क्वेश्चन नंबर 43वां पढ़िए जल्दी से और बताइए क्वेश्चन नंबर 41 का करेक्ट आंसर, 43 का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, फटाफट जल्दी से पढ़िए। बिल्कुल थोड़ा जवाब भाई सब लोग देते रहिए तेजी से। भारत में नहीं, आपको बोला जा रहा है कि पहला मानव हृदय प्रत्यारोपण बताइए किस देश में हुआ है, जल्दी से बताइए। हाँ, तो जो पहला मानव हृदय प्रत्यारोपण है वो सर कब हुआ है, ये किस वर्ष हुआ है, कहां हुआ है? साउथ अफ्रीका में। किसने किया है? तो डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड ने, क्रिश्चियन बर्नार्ड ने, ध्यान रखना, डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड ने ये पहला हार्ट ट्रांसप्लांट किया था, डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड, ठीक है, ध्यान रखिएगा, साउथ अफ्रीका। बोलो भाई याद हो जाएगा। कोई मुझे सन भी बता सकता है? कोई मुझे सन भी बता सकता है? मैंने पिछले वाले लेक्चर में बताया था, अगर किसी को याद हो तो जरूर मुझे सन बताइए। साउथ अफ्रीका में हुआ था। चलिए क्वेश्चन नंबर 44वां फिजिक्स का क्वेश्चन है, जल्दी से पढ़िए और बताइए क्या क्वेश्चन का आंसर होना चाहिए, डायरेक्ट आ जाएगा फटाफट। प्रत्यावर्ती धारा में एक अमीटर का पाठ्यांक 5 एम्पियर है। ध्यान रखना हमेशा अमीटर का जो पाठ्यांक होता है ना वो उसकी आरएमएस वैल्यू होती है, आरएमएस, जिसको आप वर्ग मान मूल मान कहते हैं, और अधिकतम मान पूछा जा रहा है। तो ध्यान रखना जो आपका आरएमएस वैल्यू का फॉर्मूला होता है आईआरएमएस का, वो होता है अधिकतम वैल्यू बटे √2। आईआरएमएस बराबर अधिकतम वैल्यू बटे √2। तो इन्होंने अमीटर का पाठ्यांक और जो भी किसी भी चीज का पाठ्यांक होता है, रीडिंग होती है, वो हमेशा आरएमएस वैल्यू होती है, एवरेज वैल्यू होती है। तो आईआरएमएस की जगह पर हो जाएगा 5, अधिकतम वैल्यू आपसे पूछी जा रही है बटे √2, तो अधिकतम वैल्यू हो जाएगी 5 √2, अधिकतम वैल्यू हो जाएगी 5 √2, ऑप्शन नंबर सी। बोलो भाई बात सबको क्लियर है ना? तो ये छोटे मोटे फॉर्मूले भाई सब लोग याद करके रखो, अगर आ गया ना तो देखा पूरी दुनिया कर लेगी और तुम ही पीछे हो जाओगे। तो छोटे मोटे फॉर्मूले याद करके रखिए, जैसे कि ये फॉर्मूला सबसे आसान सा है, पूछा भी बहुत जाता है। ट्राई कीजिए जल्दी से इस सवाल को, इस सवाल को जल्दी से ट्राई कीजिए, उसी के जैसा है, किसी से भी ये वाला क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। जल्दी से ट्राई कीजिए भाई सब लोग फटाक से।
क्वेश्चन नंबर 45 तो भाई सब लोग ट्राई कीजिए। किसी प्रत्यावर्ती धारा का शिखर मान, इस बार देखिए शिखर मान दे दिया यानी अधिकतम वैल्यू दे दी। अब पूछा कौन सा मान जा रहा है, वर्ग माध्य मूल मान। ठीक है, तो बताइए पहले IRMS value क्या होती है, तो वो होती है शिखर मान बटे √2। तो शिखर मान है 5√2 बटे √2, √2 से √2 कैंसिल, तो कितना आ जाएगा 5 एम्पियर। तो RMS value आ जाएगी 5 एम्पियर। क्लियर हो रहा है ना भाई सबको? जल्दी जल्दी मुझे कमेंट करके बताओ। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 46वां। ये क्वेश्चन भी भाई वेक्टर में फिजिक्स में जरूर आएगा, ये क्वेश्चन भी फिजिक्स के वेक्टर वाले सवालों में जरूर आएगा। ठीक है, चलिए अगला पढ़िए और बताइए जल्दी से। सदिश 2i plus 3j plus 8k और इतना लंबवत है, बहुत ध्यान से सुनना। जब भी कभी दो वेक्टर लंबवत होते हैं तो ध्यान रखना उनका जो डॉट प्रोडक्ट होता है वो हमेशा जीरो होता है। डॉट प्रोडक्ट हमेशा जीरो होता है यदि परपेंडिकुलर वेक्टर है तो। और डॉट प्रोडक्ट पूछा कैसे जाता है, निकाला कैसे जाता है, स्क्वायर पूछा जा रहा है। दिखाओ जरा क्या था सवाल, वर्ग माध्य मूल मान। अरे भाई मेरे वर्ग माध्य मूल मान VRMS value होती है, स्क्वायर नहीं होता, समझे ना। वो मैंने जो फॉर्मूला बताया था वो सही था। चलिए, तो सदिश का इन्होंने पूछा है लंबवत है, तो बताइए ए की वैल्यू बताइए। तो मैंने बताया कि दो वेक्टर जब भी कभी लंबवत होते हैं तो उनका डॉट प्रोडक्ट जीरो होता है। डॉट प्रोडक्ट यह कैसे जाता है, आई का मल्टीप्लाई आई के साथ, जे का मल्टीप्लाई जे के साथ और के का मल्टीप्लाई के के साथ। लेकिन दोस्त मेरे गलती इसलिए हो जाएगी क्योंकि आई का गुणांक यहां 2 है और यहां थोड़ा गौर से देखिए तो यहां पहले लिखा है जे और आई लिखा है ये, तो आई का मल्टीप्लाई आई के साथ होगा ना, तो 2 का मल्टीप्लाई -4 के साथ होगा तो -8 आएगा। जे का मल्टीप्लाई यानी 3 का मल्टीप्लाई जे वाले के साथ होगा तो 4 3 12 आएगा, वो भी प्लस का। और के का मल्टीप्लाई के वाले के साथ होगा यानी 8 का मल्टीप्लाई ए के साथ होगा तो प्लस 8a बराबर 0 आएगा। ठीक है, तो 12 माइनस 8 प्लस 4 और यहां पर 8a बराबर 0। यहां से a निकाल के देखना तो a का मान -1/2 आएगा। तो टिंका टिंका -1/2 आ रहा था, हाथ खड़ा कर दो। टिंका टिंका -1/2 आ रहा था, हाथ खड़ा कर दो। Option number B. बोलो भैया, बात सबको क्लियर है ना, समझ में आ रही है ना? तो ये इसलिए है, ये उन लोगों के लिए जो डायरेक्ट याद करते हैं, पहले का मल्टीप्लाई पहले के साथ, दूसरे का दूसरे के साथ, तीसरे का तीसरे के साथ। ऐसा नहीं होता है, कुछ लोग ऐसे भी याद करते हैं ना इसको कि पहले का पहले के साथ, दूसरे का दूसरे के साथ, तीसरे। ये याद करो आई का आई के साथ, जे का जे के साथ, के का के के साथ, ठीक है ना। तो -1/2 इसका सही उत्तर होगा। आगे बढ़ते हैं, आज का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 47वां पढ़िए जल्दी से और बताइए क्वेश्चन नंबर 47 में करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। फटाफट से जल्दी से पढ़िए।
जल्दी जवाब दीजिए क्वेश्चन नंबर 47 फटाफट। हाँ बिल्कुल, आपके कॉन्सेप्ट सही है तो आपकी गलतियां नहीं होगी, मुझे पता है, मैं फिजिक्स, बिल्कुल जल्दी से पढ़िए। और ईंधन को, ईंधन जो आमतौर पर नीली ज्वाला के साथ जलता है, नीली लौ के साथ जलने वाला ईंधन बता दो कौन है? तो क्या कोयला है? अरे कोयले को जलाओगे आपकी आंखें खराब हो जाएगी, है। तो नीली ज्वाला के साथ जलने वाला केवल एक ही ईंधन है, एलपीजी। आपके घरों में जो एलपीजी के सिलेंडर होते हैं, जो गैस होती है सर, वो नीली ज्वाला के साथ जलते हैं ना। बाकी एलपीजी के बारे में आप लोगों को बहुत सारी बातें पता है। ब्यूटेन प्लस प्रोपेन होता है, ज्यादा मात्रा ब्यूटेन की होती है। इथाइल मरकैप्टन मिलाया जाता है, कह सकते हो उसमें बदबू के लिए, ठीक है। और एलपीजी अंदर लिक्विड फॉर्म में रहती है, यह भी आपको बात पता होगी, ठीक है। मोमबत्ती नहीं भैया, एलपीजी इसका सही आंसर है, ठीक है। तो सेशन कैसा लगा, पसंद आया कि नहीं पसंद आया, मुझे फीडबैक जरूर दीजिए। और आपको जो फीडबैक देना है ना, वो कमेंट जब खुल जाया करे तो उसमें दिया करिए। तो सब लोग जल्दी से वीडियो को खत्म होने के बाद कमेंट बॉक्स जैसे ओपन हो जाए तो उसमें सब लोग फीडबैक दीजिएगा। मुझे डेली कम से कम 100 बार फीडबैक चाहिए, ठीक है। धन्यवाद। साक्षी मिश्रा, दिनेश कुमार, नरेश कुमार, गीतांजलि, मनाली, मतलब जितने डेली स्टूडेंट हो, मतलब ये तो वही बात हो जाती है कि घर की सब्जी, मतलब क्या वो कहावत होती है, मुझे कहावत भी देखी याद नहीं आ रही, कि घर की मुर्गी दाल बराबर। ये सब लोग मेरे प्यारे स्टूडेंट हैं, यही लोग फीडबैक नहीं देते, और जो नए बच्चे होते वो देते है ना। तो जितने पुराने बच्चे हुए करे वो भी मुझे फीडबैक दिया करिए कमेंट बॉक्स में।